टुपहर का सूरज तेज चमक रहा था, नीचे हो रहे दो अलग-अलग मंजरों से अनवेर, दो जुलूस अगल-बगल से निकल रहे थे और धूल उड़ रही वस। कमिंग-खिरी मंजिल की तरफ बयाच रहा वस। दो अलग-अलग होफकतें, दो अलग-अलग कहानिया, फिर भी जिन्दगी के इस बड़े से ताने बाने में एक दूसरे से जुडी वेर। बीच, नजरों से दूर, दुलहन अपनी पालकी में बैठी वस। फूलों से सजी उसकी पालकी, एक नई जिन्दगी, एक नए अध्याय के शुरू हैपनिंग ने का वादा कर रही वस। चारों तरफ हंसी और खुशी की कमिंग वाजें गूंज रही वेर। गेंदे और गुलाब की खुश्बू, जो सुन्दर मालाओं में पिरोए गए थे, पूरी गली में फैल रही वस। जहां देखो, वहां मुस्कुराहटें, शुभू फमनाएं और सपने उडान भर रहे थे। परंपराओं का भार उनके कंधों पर हलका सा था, जो इस खुशी के मौके को और भी पवित्र बना रहा वाज। ये जीवन का उत्सव था, प्यार की शक्ति का प्रमान वास। इसके विपरीत, जनाजे के जुलूस में सन्नाटा चाया हुआ वस। सिर्फ शंक की धुन और पंडितों के मंत्रों की कमिंग वाज आ रही वस। गमगीन चहरों वाले लोग कंधों पर कफन में लिप्टा शव ले जा रहे थे। कमिंग अंखों में कमिंग अंसुली एंटे पीछे-पीछे चल रही वस। उनकी सिस्कियां उनके दर्द को बया कर रही वेर। हवा में अगरबत्ती और मौत की गंध वस। मृतक जो अब सिर्फ एक याद बन गया था अपनी कमिंग खिरी यात्रा पर जा रहा वस। उसका जीवन एक कहानी जो अब पूरी हो चुकी थी उसे पीछे छूटे लोग याद कर रहे थे। उनकी जाने का गम सब पर चाया हुआ था। हवा में एक दर्द साफ महसूस किया जा सकता वस। हर कदम कमिंगे मुविंग ना, अपनों को जाने देना, मौत की कड़वी सच्चाई को स्वी उफर करना वस। जुलूस दुख और यात्रों का एक स्याहन रित्य कमिंगे बर रहा था। जीवन की नश्वर्ता की याद दिलाता वस।